हलो एवरिवन तो आज से मैं हिंदी का वीडियो अलग बनाना शुरू करूँगी क्योंकि आप में से बहुत लोग यह चाहते हैं कि मैं हिंदी का वीडियो बनाऊ और बहुत लोग यह चाहते हैं कि केवल मैं इंग्लिश का वीडियो बनाऊ तो आज से दो-दो वीडियो बने और यहां फिर जो पहले stocks भीवे उनकी analysis करूंगी है तो कल की बात मैं करती हूं सबसे पहले कल मैंने एक trade लिया था यह 5 minute का graph है मैंने 15 minutes के graph पे एक trade लिया था वो trade लिया था मैंने यहां पे यहां पे लिया था यहाँ पर लिया था मैंने निफ्टी की call 9050 की यह वाली call मैंने buy की थी और यहाँ से निफ्टी उपर गई और फिर resistance लेके नेके नीचे आगे थी और मतलब मैं किसी काम में busy होगई मतलब मेरा webinar चल रहा था और एकड़ मैं kind of भूली गई इस बारे में कि मैंने यहां पर एक लगा के मैंने 600 जो है calls ले रखी है इसकी 9050 की और मैंने सोचा कि मैंने अपने office में बोल दिया है कि इसको देखते रहना but I think वो भी मैं भूल गई तो anyway उस सब चक्कर में क्या हुआ कि यह जब कल निफ्टी बंद हुई है यह call यह बंद हुई है करीब 58 पर बंद हुई है और मैंने 74 पर लिया था तो there was a massive काफी जादा loss के साथ बंद हुआ तो but I want to apologize to हरे के साथ में माफी मागना चाहते हूं कि यह बहुत irresponsible और बहुत ही खराब ट्रेट था क्योंकि अगर मैं technical analysis करती हूं तो मुझे अपनी technical analysis को ही समझना चाहिए और कल मुझसे बहुत सारी भूल हुई है एक तो यह कि अभी भी देखे आपको 200 moving average नहीं दिख रह है बट जब बाद में मैं अपने office में बैट के देख रही थी तो graph दूसरे GCI के platform पर तो तब मुझे यह 200 moving average दिखाई दी है इसमें देखे कितना clear clear resistance लग गया था यहां पर और यह इस चगे पर जब nifty थी तो मतलब मेरे मैं जहां से लिए थी उससे almost 10.00 उपर थी मतलब कि म मैं देखी नहीं थी मैं किसी और काम में busy थी इसलिए वो trade भी सारा मेरा बेकार हो गया मतलब मैं उसमें कुछ करी नहीं पाई anyway फिर जब मैंने सारे तीन बजे के बाद देखा तब तो यह बिलकुल ही मतलब इसका item वो हो चुका था खराब हो चुका था फिर आज सुबे से मैं यहां पर wait कर रही थी यह उपर नीचे उपर नीचे उपर नीचे मैं यह wait कर रही थी अकर यह candle इस 10 moving average को छोड़ देती है तो मैं अपने trade से निकल जाओंगी और एक जो मुझे hope थी वो यह hope थी कि यह जो 5 minutes का graph है यह जो 5 minutes का graph है मैं आपको दिखा रही हूँ यह वाला यह 5 minutes का graph है यह 5 minutes का graph है इस वाले graph में यहाँ पर थे है यहाँ पर है इस जगह पर थे यह जगए पर रहा था लेकर resistance लेकर नीचे और बाद तो फोड़ा उपर चार्णे की कोशिश की निड़ कर रही थी कि अगर अगर ये resistance को cross कर लेगी 5 minutes के में 50 moving average को cross कर लेगी then nifty will go up उसके बाद nifty उपर जाएगी अच्छे से तो ये खेर गई उपर गई थोड़ी बाद उपर तक गई अब इसको जो है अब इसको फिर से resistance लग रहा है कम से कम ये आदा एक घंटा यहां पे घुमेगी वेट करेगी अगर इसको बहुत पॉजिटिवली और बहुत फास्ट तरीके से उपर जाना है तो नहीं तो भी थोड़ी दर घुमेगी और वेट करेगी वन थर्टी तक का वेट करेगी जब यूरप का मार्केट खुल जाएगा उसके बाद यह कुछ अपना डिरेक्शन को डिसाइट करेगी तो यह निफ्टी की आज चाल है अभी मैंने अपना ट्रेड एक्जित नहीं किया है जो मैंने कल 600 कॉल्स ले रखी थी 9050 की अभी भी मैंने ले रखी है मगर मैं आपको यह दिखाऊंगी नहीं क्योंकि मैंने कोई और ट्रेड भी कर रखा है और हुआ क्य यह ने मेरा ट्रेड देखे वो ट्रेड कर रखा था डॉक्टर रेड रेडी का और उसको यह भी नहीं पता था कि कॉल क्या होता है पुट क्या होता है और कॉल में यह वैल्यू क्या होती है and of course he made money he's written me an email that I'll show you the email also is written me कि उसने लिखा है मुझे email में कि यह कॉल क्या होता यह क्या पुट क्या होता है मुझे नहीं पता but मैंने जो है कितना profit बनाया है इसने बनाया है यह बढ़िघ है कहसेओ लिखा होता हुए रिखा सेंवने जोसी आपको स्कैनल अबिग यह ते संवी CE, he says what is this, you know, current market price, bought at this, sold at this, what is CE, what is P, you know, this is not a good idea, this is really not a good idea because आपको सब कुछ पता होना चाहिए जब आप ट्रेट कर रहे हैं, तो आपको अपने ट्रेट के बारे में हर चीज पता होनी चाहिए, क्या उसकी market cap क्या है, यह तो मैं आपको इसी current उसमें बता रही हूँ, बट इनके क्या-क्या orders चल रहे हैं, इनके पास कितनी profitability है, और यह तो आप current market price और call input value की बात कर रहे हैं, तो आपको बिल्कुल लास्ट में सोचना है, तो वो चीज आप कभी भी मत करिये कि किसी का देख के कुछ भी ट्रेट कर दिया, हालंकि यह जो जिनोंने किया है, वो लगी थे, तो उनको 27,000 रुपे उन्होंने बना लिये हैं, बट यह, I mean, मैं कभी भी नहीं करूँ और ना कितना नीचे आती है, जब नीचे आती है, कितने दिन तो अपर जाती है, और वो आपको ने वैसे यहां डिरेक भी मिल जाएगा, अगर आपको देखना हो, निफ्टी को यह देखे, निफ्टी यहां से भी आपको देख जाएगी, clear, जैसे, देखे, यहां से जब चलना क्लारिटी मिलती है तो वन दे के ग्राफ को अगर आप समझ जाएंगे न तो आपको निफ्की पूरी समझ में आ जाएगी अब देखिए यहां टच किया इसने फिर एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नौ दरस ग्यारा बारा फिर यह इतना उपर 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 चली जा रहे है निफ्की तो वन दे के ग्राफ को पूरा इनलाइस करें दूसरा यह काम और आप कर सकते हैं याहू फाइनस में जाएए और वहां पर जाके निफ्की का हिस्टोरेकल डेटा डाउंडोड कर लिजए ठीक है और उसको एक एक्सल पर डाउंडोड करके लाइक पर जाके निफ्की का जितना भी डेटा है सच लगसे निफ्की निफ्की को हम ओपन कर लेते हैं ठीक है इस निफ्की में जाके आप इसका हिस्टोरिकल डेटा डाउंडोड करिये तो कर सका इस्टोरिकल डेटा आपको कहां मिलेगा की है एस्सटोरिकल डेटा और इसका जितना भी आपको चैए आए वृड क्रिए कि आप दो साल करिए और दो साल का डेटा डाउनलोड करने के बाद उसको सब्टाक करके देखिया हर दिन में निफ्टी कितने पॉंट्स चलती है 20 points चलती है 30 points चलती है उपर जाती है तो कितने points चलती है और मैं पुरी अच्छा आपको वो मैं करके दिखाऊंगे एक दिन किसी दिन कि कैसे करना चाहिए बट एक बार अपने आप भी कोशिश करिए Nifty को समझने की Nifty आपको समझ में आजाएगी तो हर तो आप ऐसा कोई भी काम नहीं करेंगे जो कि आपको समझ नहीं आता है Right So आपको कई लोगों को studies में problem हो रही है तो यहां से आप moving studies में जाके moving averages लगाई है moving averages में 50, 10, 200 लगाई है different color दे दीजे और create कर दीजे Then RSI MACD आपको लगाना है यहां से MACD लगाना है directly जो भी आता है वो एक create कर दीजे and तीसरी जे चीज़ आपको लगानी है RSI लगानी है RSI में जो है overbought जो है आप 60 कर देंगे oversold आप 40 कर देंगे और उसको create कर देंगे यही चीज़े आपको करके अपना graph लगा लेना है volume की ज़रूरत नहीं है volume को आप मैं हटा भी देती हूं तो यह अपने आप पता नहीं क्यों आ जाता है but if it is not there अगर नहीं है तो कोई problem नहीं है ठीक है तो अब चलते हैं एक बार मैं क्योंकि Nifty की analysis खतम करने वाली हूं तो आप एक बार देखते हैं हमारे stocks जो मैंने आपको दिये थे वो कैसा कैसा कैसी कैसी उनकी performance है तो सबसे पहले देखते है इंडो count का यह आज भी धाय रुपे अप है और मैंने green ply कल आपको बोला था 4 रुपे 15 पैसे सुभे अभी मतलब अपसे एक घंटा पहले यह करीब 5-6 रुपे भी उपर था खीके यह तो थी मनापुरम भी आज 3.5 रुपे उपर है और तेन कल जो मैंने आपको बोला था कल मैं आपको बोल रही मतलब पहले कई कई दिन कि मैंने आपको बोल रखा है कि मैंने आपको बथा था मवाना शुगर मैंने आपको बता रखा था मवाना शुगर भी 89-85 पे है हम अन्देन आप आइटोल यू अबाओ फ्यू मोर्स टॉक्स जैसे एक था क्रीव कॉटन यह भी अच्छा खासा मूवमेंट दे रहा है और एक मैंने आपको वोल्टास बोला था विच इस अबाओ वन रुपी आप सो वोल्टास का तो यह रूल है जैसे समर्स आती है यह उपर चलने की तैयारी में आ जाता है जैसे गर्मी आती है यह उपर चल देता है जैसे सर्दी आती है तो यह नीचे चल देता और मैंने पूरी की पूरी आपके साथ एनलेसिस भी की थी वोल्टास की ठीक है तो आप आप लोग अब मैं आपके बात से एक थोड़े छोटे वीडियो उस बनाओंगी तो मैं के वल कॉंसेंटरेट करूंगी निफ्टी के अनलेसिस पर और जहां तक स्टॉक्स है वो आपको खुद अनलाइस करने है खुद निकालने है और खुद उनके बारे में सोचना है कि क्या करना है ठीक है बेसिक अनलेसिस आप सब को आ जानी चाहिए एडवांस अनलेस है उनके लिए होगा और एक बहुत ज्यादा एडवांस कुर्स भी होगा तो आपके पास काफी पॉसबिलेटीस होंगी तो आप उसमें से कुछ भी सिलेक्ट कर सकते हैं सो प्रीज आपकी जो भी प्रॉब्लम सो लिखके भीजिए मैं कोशिश करूंगी कि मैं उनको एड्रस करूं तो आल दो बेस्ट बहुत अच्छे से करिए और सोच के करिए और यह ज़रूरी निया कि आपके पास लाखों रुपे होने चाहिए तब ही आप कुछ कर सकते हैं ठोड़े स्टॉक्स खरीदिया जैसे अभी आज की रेट में आप जो खरीच सकते हैं इंडो कॉर्टन में खरीच सकते हैं और डेल्टा कॉप में खरीच सकते हैं अगर आपके पास 10,000 रुपे हैं तो यह दोनों ऑल्मॉस्ट एक ही प्राइस पे हैं 180 के आसपास 190 के आसपा और वेट करिए जब यह आपको 10% रिटॉन दे दे तो आप इसको सेल कर दीजे आपके 10,000 रुपे 11,000 रुपे हो जाएंगे है नचे जब बूएट दिबू कोई जल्दी की जरूवत नहीं है कहीं भागने की जरूवत नहीं है मैं आप पूरा कुशिश करूँगी कि उनका answer करो आपके पास मेरा email id भी होगा उस पे भी आप मुझे लिख सकते हैं और अगर आप comments बेजेंगे comments भी मैं लेखूंगी Thank you so much for watching videos अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं और लोगों के साथ please share करिए Thank you